जैहिन दोस्तों प्रदेश में 3000 से अधिक साहेता उच प्रात्मिक विद्यालों में 1504 साहेक अध्यापकुक की भरती परिक्षा और 390 प्रदाना अध्यापकुक की भरती परिक्षा जो है 10 अक्टूबर को होनी है वही उत्तर प्रदेश राध्य सिक्षा परतिता परिक्षा जो है इसकी डेट भी आ गई है जिसे UPTET कहा जाता है 19 दिसंबर को होने वाली है परिक्षा नियामक पदधिकारी सचीव जी ने कहा है कि दोनों परिक्षाओं के लिए प्रदेश सरकार को जो प्रस्ताव है भो बेश दिया गया है एडिर जूनियर है स्कूलों में साहिक अध ठाना द्यापक के जो भरती परिक्षा है पहले 11 अप्रेल 2021 को होनी थी बाद में इसकी तारीक 18 अप्रेल कर दी गई फिर कोरोना की दूसरी लहर के चलते जो है परिक्षा अस्तगित करती गई और अब ये परिक्षा ठार अक्टूबर को रखी गई है साथी साथ आपको पत प्रताव दिया गया है सायक अध्यापक और प्रधाना अध्यापक जो भरती परिक्षा है इसमें पांच लाग से अधिक जो अभ्यारती है उन्होंने आव इदन किया है वही कोरोना संक्रमन के कारण टीटी 2020 भी जो है वो आयोजित नहीं हो पाया फिर 25 जुलाई को टीटी किया जाएगा तो ऐसी सभी बड़ी अपडेट के लिए सिख्षखभत्तह की सभी बड़ी अपडेट क के लिए वर्क फ्रॉम ऑघ्रनेंग और ओनाईटीचिंग प्रेटफर्पार्म् मॉबाइल अर्र्स खाया वीडियो देखने के लिए आप अब ही का अभी मेरे चल्शक वीडियो जो हैं उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिली साथी साथ दोस्तों स्कूल जो हैं वो तो बंदी चल रहे हैं बट नया अकेडमिक यह तो हमारा शुरू हो गया है ना और मैं जरूर आशा करती हूं कि सभी बच्चे जो हैं उन्होंने अपनी पढ़ाई शुरू कर और बहतरी इन बनाने के लिए आप लोगों के लिए पता है अनक्याडमिक की तरफ से एक स्पेशल में कह सकती हूं है यह बच्चो के लिए एक स्पेशल टेसरी जुए हो शुरू की गई है और यह टेसरी जो है वो क्लासवाइस शुरू की गई है 9-10 पाई-10 के लिए 16 कितना स्ट्रॉंग बना दिए और वो भी इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा इसके लिए आपको करना किया डिस्क्रिप्शन वॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है सारे लिंक जो है वो फ्री जो आपको टैस्सिरी देनी है उसके लिए उसमें आप पूर्ण 11 जो मे कुले बट यह कि आपकी जो तैयारी है वो नहीं रुकने चाहिए